ओलो केट्स वेल्काम टू टीटूलर्निंग कैसे हैं आप सब ? घ्रीड तू केट्स आप सबसे पहले मुझे ये बताइए कि अब तक हमने प्लांट के कित्डे टाइप के बारे में जाना है और वो कौन कौन से हैं ? तो अब तक हम जा चुके हैं ट्रीज के बारे में, शरब्स के बारे में और हर्ब्स के बारे में और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे fourth type of plant which is climber तो आखिर climber किने कहते हैं तो पहले आप मुझे बताईए क्या अपने money plant देखा है यह स्थ देखा होगा कहीं ना कहीं आस्पास जरूर नॉर्मली हर घर में होता ही है आपने कभी नोटिस किया है कि money plant को grow करने के लिए यानि कि आगे बढ़ने के लिए किसी न किसी support की जरुपर्ण होती है और वो support या तो trees हो सकते हैं या कोई वाल हो सकती है या कोई stick हो सकती है तो ऐसी plants को जो weak होते हैं उन्हें grow करने के लिए support की ज़रूरत होती है तो उन सभी plants को हम climbers कहते हैं climb मतलब होता है चड़ना तो जो plant किसी support पर चड़ कर आगे बढ़ते हैं उन्हें ही हम कहते हैं climbers ऐसे ही आपने grape plant देखा होगा जिस पर green grabs या black grabs आते हैं तो grab plant को भी आगे बढ़ने के लिए stick जैसे support की ज़रूरत होती है इसलिए इसे भी कहते हैं climber तो children now comes to the question part so let us see आप climbers को अच्छे से समझ पाए हैं या नहीं so the first question is कि जिन plant पर beans आते हैं या beans plant को आप climber कहेंगे या नहीं so जो bean plant होते हैं जिन पर beans आते हैं जिन्हें आप खाते हैं they also need support and ये plant weak भी होते हैं इसलिए हम beans plant को climber कहते हैं क्योंकि ये stick के support से ही आगे बढ़ते हैं now second question is जो पपाया प्लांट होता है यानि कि जो पपीते का पौद होता है क्या वो climber होता है सोचिए कैसा होता है पपाया प्लांट yes वो होता है tall strong तो क्या वो एक climber हुआ नहीं क्योंकि उसको आगे बढ़ने के लिए support की requirement नहीं होती है तो पपाया प्लांट is not a climber okay now tell me क्या आप चानते हैं कि जितने भी gourd vegetables यानि की apple gourd, bottle gourd यानि की locky, tindy, bitter gourd यानि की karela ये सब क्या होते हैं they all are climbers क्योंकि इन सब भी को आगे बढ़ने के लिए यानि की grow होने के लिए support की requirement होती है support यानि की stick, wall ऐसी चीज जिस पे ये चड़ करके grow हो पाते है तो children आज हमने जाना की climbers क्या होते हैं, climbers होते हैं, weak plants जिनको grow होने के लिए support की requirement होती है तो अब तक हम जान चुके हैं trees के बारे में, shrubs के बारे में, herbs के बारे में and climbers के बारे में और अगले वीडियो में हम fifth type of plant के बारे में जानेंगे तो अगले वीडियो में हम फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए, bye bye और अगले चagenा उल को ऑ्सकी झाख फुरत के बारे में तो गले धते हैं और अगले टेम में के जाने हैं, मैं जाने हैं लिए बारे में math lihat внеш बारे में व्रभरावियो से